हमारे देश में 2022 में जब बजट पास हुआ था तो इस बजट में crypto currency का एक नया जिक्र हुआ था और इसकी निगरानी जो आरबीआई के द्वारा किया जाएगा। तो आखिर crypto currency है क्या, इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। दूसरी बात कि अगले जो सत्र चलने वाला है एक अप्रैल से, इसमें भी crypto currency के बारे में बेहतरीन तरीके से इसमें चर्चा किया जाएगा। आज हमारे साथ अमरेंद्र कुमार सर हैं, इनसे चर्चा करेंगे। ये crypto currency के एक बहुत अच्छे जानकार हैं और जानेंगे कि crypto currency आखिर है क्या। अगर जो crypto currency में अपना इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कैसे इन्वेस्ट करें और कैसे इन्वेस्ट करके अपना मुनाफा कमा सकते हैं। तो हमारे साथ अमरेंद्र सर हैं इस शो में, आज की शो में, और मैं आप लोगों को आज बताने वाला हूं crypto currency के बारे में कि crypto currency है क्या और किस तरह से crypto currency में अपने पूंजी को इन्वेस्ट कर करके अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं, अच्छा खासा पैसे जनरेट कर सकते हैं। हमारे साथ अमरेंद्र कुमार सर हैं, बहुत बहुत स्वागत है सर।
धन्यवाद।
सर आ, हम आपसे सवाल यही रहेगा सर, पहला सवाल यही है कि crypto currency है क्या?
<clears throat> देखिए, crypto currency क्या है, अगर इसके बारे में पूरी बात को हम कहें तो बहुत लंबा आपका ये सेशन चला जाएगा, तो हम शॉर्ट में बता दें।
हम्म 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 हम्म
देखिए, बहुत पहले सब लोग जानते हैं कि लेन देन जो होता था वस्तु विनिमय से होता था।
हाँ हाँ।
बाद में आपका सोने चांदी के सिक्के आए और उसके बाद आपका जो पेपर का करेंसी है वो आया।
हम्म हम्म
तो एक बात अगर गौर करें, <clears throat> इतिहास पर अगर विचार करें, तो जिस समय सोने चांदी के सिक्के से लेन देन करते थे, वस्तु विनिमय करते थे, अब अचानक से पेपर का कागज़ का करेंसी चलने लगे तो बहुत आसान नहीं रहा होगा लोगों को उसको एडॉप्ट करना।
हम्म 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 एडॉप्ट करना, हाँ।
हाँ, कि अब भाई सोने चांदी का जो सिक्का है उसका या कि तांबे का ही जो सिक्का है, जिसको कि कमोडिटी करेंसी भी कहते हैं, उसका उसका मुकाबला पेपर का टुकड़ा कैसे कर सकता है।
हम्म कम्युनिटी, हाँ। हम्म हम्म
लेकिन लोगों ने एडॉप्ट किया, प्रचलन में आया और देश विदेश हर जगह वो उसका लेन देन मतलब सामान्य हो गया।
हम्म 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 हम्म
तो ये जो है कागज़ का टुकड़ा वैध कैसे हुआ और वो प्रचलन में कैसे आया, इस पर इसको अगर आप समझ लेंगे आसानी से, ये चीज़ अगर समझ में आ जाती है बात, तो फिर crypto currency को भी आप आसानी से समझ लेंगे।
हम्म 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 हम्म
अब देखिए, एक सामान्य बात क्या है कि जो कागज़ का टुकड़ा है उसमें वैसा वैसे तो वो सिर्फ कागज़ ही है, लेकिन उस पर जो हम मोहर लगा दिए, सरकार ने जो मोहर लगा दिया कि उसका कोई नकल नहीं कर सकता है, कोई डुप्लीकेट नहीं बनेगा, तो तभी उसका वैल्यू है।
हम्म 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 बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म
अब जस्ट लाइक यही चीज़ को समझिए कि कंप्यूटर से कुछ डाटा हम सिक्योर डाटा तैयार करते हैं, जिसका कि न कोई कॉपी कर सकता है, आ, मतलब हाँ, न चोरी के मतलब चोरी उसका मिसयूज नहीं हो सकता है।
हम्म बिल्कुल। हम्म नहीं कोई चोरी कर। मिसयूज नहीं हाँ।
सिक्योर डाटा है वो, उसमें कोई फेरबदल नहीं कर सकते हैं, कॉपी नहीं कर सकते हैं।
हाँ। हम्म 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 हम्म।
वैसे कंप्यूटर का जो भी डाटा होता है कॉपी करना आसान होता है, ये तो जानते होंगे।
हम्म जी।
लेकिन जो क्रिप्टोग्राफी एक टेक्नोलॉजी है जिससे कि crypto currency हमने बनाना शुरू किया, तो उसमें वही होता है कि लेन देन का पूरा आंकड़ा उसमें रिकॉर्ड हो जाता है, जिसमें कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकता है, वो संभव ही नहीं है।
हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म।
तो इस बात को ध्यान में रखते हुए crypto currency आया।
हम्म।
और दूसरी बात कि ये जो है इसके पीछे एक कारण और था कि जब हम एक देश से दूसरे देश के बीच में जब लेन देन करते हैं, कोई आम आदमी करना चाहता है, तो वैसे स्थिति में बैंक के माध्यम से जब हम करते हैं तो वो थोड़ा जटिल प्रक्रिया हो जाता है, टाइम टेकिंग होता है।
हम्म। हम्म। हम्म बैंक हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। जी।
तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए ये आ, आ, लोगों ने crypto currency को लाया, जो कि आज के समय में धीरे धीरे इजीली अडॉप्ट हो गया।
हम्म। crypto currency हम्म। हम्म।
तो जैसे कागज़ का जो करेंसी था जिसको देर सवेर लोगों ने माना, स्वीकार किया और उसमें काम होने लगा, एक समय में वही हाल होगा crypto currency का, आपको नहीं चाह के भी स्वीकार करना पड़ेगा।
हम्म। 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 बिल्कुल।
जैसे कुछ दिन पहले ये ऊहापोह की स्थिति बनी हुई थी, असमंजस जैसा लग रहा था कि हमारे देश में इसका मान्यता दिया जाएगा कि नहीं, वैध होगा।
हम्म।
और बहुत से देशों में, हाँ बहुत से, हाँ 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 बहुत से बहुत से देश में जो है इसको वैध नहीं माना जाता है।
हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। अभी मैं ये सवाल ही पूछने वाला था, आप बता ही दिए। हाँ। हम्म।
लेकिन हम दावे से कहते हैं कि जिस देश में वैध नहीं है वहाँ लेन देन रुक गया ऐसा नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और हमने अपने देश के लिए भी लोगों को यह स्पष्ट रूप से कह दिया था कि देखिए सरकार चाह के भी नहीं रोक पाएगी, ये सरकार के बस में नहीं रह गया है।
हम्म। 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 हम्म।
तो अब जो है वो सरकार को लाचार होके इसको मान्यता देना पड़ा और सरकार ने ये कही कि भाई आपको जो प्रॉफिट होगा उसमें तीस परसेंट हमको टैक्स दे दीजिए, बाकी आपका क्या होता है उससे हमको लेना देना नहीं है, आपको प्रॉफिट होगा।
हम्म। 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 हम्म हम्म, बिल्कुल। वो आप हाँ। हम्म।
और मज़े की बात हम आपको ये भी बताते चलें कि हम लोग मतलब शुरुआती दौर में ट्रेडिंग करते थे तो शेयर बाज़ार में करते थे।
हम्म।
शेयर बाज़ार में कुछ जोखिम देखे, परेशानी देखे, या कि बहुत ज़्यादा प्रॉफिट नज़र नहीं आता है, समय बहुत ज़्यादा होल्ड करके रखना पड़ता है, तो हाँ हाँ निगरानी रखना पड़ता है, रेट क्या गया नहीं गया और फ्लैक्चुएशन सबका स्थिति देखना पड़ता है उसमें।
हम्म। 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 हम्म उसको हमेशा निगरानी रखा है। हाँ। तो अगर ये crypto currency की बात करें तो इसमें भी उसी तरह से होगा।
देखिए crypto currency में इससे कुछ हट के है, हम उस पर आ रहे हैं।
हाँ।
तो क्रिप ये शेयर बाज़ार हो गया या फिर फॉरेक्स हो गया।
हाँ। हम्म। हम्म।
शेयर बाज़ार के बाद अगर हम फॉरेक्स का जिक्र करें तो फ्लैक्चुएशन बहुत ज़्यादा है, उसमें भी आपका ट्रेडिंग अगर जो आदमी करते होंगे, जो जानते होंगे, पैसे का मतलब इन्वेस्ट करते हैं तो उसमें काफ़ी ज़्यादा रुझान होता है प्रॉफिट होने का बहुत कम समय में, लेकिन लॉस होने का भी डर उसमें ज़्यादा होता है।
हम्म। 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 बिल्कुल। हाँ हाँ।
तो शेयर बाज़ार और फॉरेक्स को छोड़ दीजिए, अगर बात हम crypto currency का करें तो यहाँ अच्छी बात यही है कि कम पैसा लगा के आप ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपको जान के थोड़ा सा ताजुब होगा हो सकता है बात ये गले से नहीं उतरे, लेकिन हम दावे से कहते हैं ये संभव है।
हम्म। हम्म।
मात्र पाँच सौ रुपया भी आप लगा के काम स्टार्ट करते हैं और पाँच दस साल के लिए छोड़ दीजिए तो आप सुनकर चौंक जाएंगे कि आपका पाँच सौ रुपया पाँच करोड़ में बदल जा सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
<laughs> है ना मज़े की बात है।
<laughs> मजे की बात है, लेकिन ये आश्चर्यजनक बात है।
हाँ हाँ अच्छा, अब अब रहा बात इसका प्रमाण अगर आप जानना चाहें तो आप इस बात को ऐसे समझिए, बिटकॉइन जो था जब शुरू के दौर में आया था तो उसका कीमत क्या था, वो किसी से छुपा हुआ है नहीं, एक डॉलर से भी कम था, और आज उसका कीमत क्या है, चालीस लाख पचास लाख तक चला जाता है।
हाँ। हम्म। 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 हाँ। हाँ, चालीस लाख पचास लाख है। हाँ हाँ।
तो मान लीजिए कि पाँच सौ रुपये का कोई आदमी बिटकॉइन लिया होगा शुरुआती दौर में, तो आज उसके पास अरबों खरबों रुपया हो गया होगा।
हम्म। एकदम बिल्कुल हाँ।
अब वही हम इसको अगर तुलना करें, जो नया नया करेंसी आता है, हाँ करेंसी का आपको पूरा टेक्नोलॉजी भी समझना पड़ेगा कि उसका रेट बढ़ेगा या कैसे बढ़ेगा, क्यों बढ़ेगा, इस चीज़ को अगर आप जान लेते हैं तो देर सवेर उसका कीमत जो है दुगना तिगुना चौगुना मतलब होना स्वाभाविक है।
हम्म। बढ़ेगा। हाँ। हम्म।
हाँ, और ये भी है कि आपको लॉन्ग टाइम तक वेट करना पड़े।
हम्म। हम्म।
तो आप ये ऐसा नहीं है कि हम पैसा लगाए, देखिए ह्यूमन बीइंग ये होता है कि पैसा लगाने के बाद तुरंत सोचता है कि हमको उसका रिटर्निंग जल्दी से जल्दी मिल जाए, तो पेशेंस तो आपको रखना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब आप अगर पैसा कमाना चाहते हैं क्रिप्टो ट्रेडिंग से, तो एक आसान तरीका या बेहतर तरीका ये है कि आप लेन देन ये मैं, आप किसी एक्सचेंज में अकाउंट खोलिए, जैसे कि हम प्रेफर करते हैं सबसे इंडिया में सबसे बड़ा एक्सचेंज है इंडिया का आपका ये ये वजीरेक्स है, और वजीरेक्स से भी बहुत एडवांस है आपका बाइनांस।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बाइनांस में आपका फ्यूचर ट्रेडिंग का ऑप्शन भी मिल दिया गया है, जिसमें कि आप मात्र दस डॉलर लगा के, पाँच डॉलर लगा के भी आप काम को कर सकते हैं।
बाइनांस। हम्म। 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 हम्म।
और आप डेली ट्रेड करके आप एक डॉलर हाफ डॉलर, अगर आप वो आपकी कैपेसिटी पर के कितना लगाते हैं, अगर सौ दो सौ डॉलर लगाते हैं तो आप लमसम दस से बीस परसेंट तक आप महीने में निकाल सकते हैं।
हम्म। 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 बिल्कुल।
तो मज़े की बात है।
बिल्कुल।
तो अब अगर इसके बारे में आप ज़्यादा कुछ जानना चाहें, या फिर बहुत से लोग ये होते हैं कि यूट्यूब पर और बाकी इंस्टाग्राम और बाकी फेसबुक वगैरह पर देख के बहुत ज़्यादा चीज़ को नहीं समझ पाते हैं, तो वो जैसे मैं आमने सामने अगर मिलके पर्सन टू पर्सन बातों को जानने समझे, हाँ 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 मिला जाए तो हम इसके लिए बता दें कि हमारा ऑफिस है जगत ट्रेड सेंटर में, फाइव वन फोर पाँच सौ चौदह जो है, मतलब पाँचवें तल्ले पर है।
हम्म। हम्म। हाँ। नमस्कार। हम्म। हम्म। तो आपसे अगर मिला जाए तो। हाँ। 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 अच्छा अच्छा।
आप वहाँ संपर्क कर सकते हैं, या फिर जो भी दर्शक बंधु हैं वो जानकारी ले सकते हैं।
हाँ।
उसके अलावे मेरा टेलीग्राम पर चैनल है, आप चैनल पर भी सारा डिटेल देख सकते हैं।
हाँ। हम्म।
और उससे भी ज़्यादा मज़े की बात हम ये बताएं कि क्रिप्टो में अगर आदमी चाहता है या ये सोचता है कि भाई पैसा लगा के हम फंस सकते हैं, पैसा किसी का भी मेहनत का कमाई है तो आसानी से लगाना नहीं चाहेगा।
हम्म। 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 बिल्कुल बिल्कुल हाँ, पसीने की कमाई होती।
हाँ, तो आपको crypto currency वो ज़रिया है जो कि आपको फ्री में भी बहुत सा कॉइन मिलता है।
हम्म।
और ये कैसे संभव है, इन चीज़ों को जानना समझना हो तो हमारे ऑफिस में संपर्क कर सकते हैं, या फिर जो हमारा टेलीग्राम चैनल है उस पर आपको सारा डिटेल दिया जाएगा, आप उसमें सारा डिटेल देख सकते हैं।
हम्म। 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 बिल्कुल।
तो हमारा जो ऑफिस है, ध्यान में रखिएगा, soft production के नाम से है।
हम्म।
वहाँ पर वैसे तो प्रिंटिंग और टैक्सेशन आदि बहुत से चीज़ का काम होता है। लेकिन मेरा एक ख्वाहिश है कि हमारे सर्किल के जो लोग हैं, बिहार के लोग हैं, जहाँ पिछड़ेपन का शिकार, जहाँ हाँ जहाँ काम ही नहीं समझ में आ रहा है करें क्या, कि ट्रेडिंग भी करें तो वहाँ ज़्यादा पैसा कहाँ से लाएँ, तो ये वैसे स्थिति में आप crypto currency में, वैसे एक बात और बता दें कि हमारे सरकार के द्वारा ये एक तरह से सलाह दिया गया या चेतावनी कहें कि crypto currency को करेंसी ना कहें, एसेट्स कहें।
हम्म। पिछड़ेपन करेक्ट है। हम्म। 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 अच्छा।
तो क्रिप्टो एसेट्स में आप इन्वेस्ट कीजिए और ट्रेडिंग कीजिए और फिर अपना अर्न कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। और एक चीज़ मैं भी बता देना चाहता हूँ कि सर जो अपने पता बता रहे हैं, एड्रेस बता रहे हैं, वो इसलिए बता रहे हैं ताकि हमने इंटरव्यू होने से पहले चर्चा किया था कि ये एक इंटरव्यू में हर चीज़ को बता देना संभव नहीं है। कोई भी चीज़ जो है डायरेक्ट एक ही बार में ख़त्म नहीं हो सकता है, तो हो सके कि अगले बार भी मुझे इनसे इंटरव्यू लेना पड़े।
हाँ हाँ ज़रूर ज़रूर।
और बेहतरीन और जानकारी चाहते हैं आप इसके बारे में, crypto currency के बारे में, तो सर से मिलना ही पड़ेगा या कोई और भी जानकार से आप सलाह ले सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि हाँ।
हाँ ए, ए, एक एक चीज़ है, जैसे मेरे चैनल में आप जाके आप कमेंट दीजिए, कमेंट कर दीजिए आप क्या जानना चाहते हैं, तो उसका जवाब, या फिर मेरा व्हाट्सएप नंबर है वो भी आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा, तो उस पर आप, हम लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं भाई फ़ोन मत कीजिएगा, <laughs> आप मैसेज कर दीजिए, इसलिए कि हर समय फ़ोन को पिक करना, जवाब देना थोड़ा मुश्किल, भागदौड़ का ज़िंदगी है, कब आदमी कहाँ व्यस्त है वो कोई नहीं जानता है।
हाँ। हाँ। क्या जाना चाहते हाँ हाँ बिल्कुल। हाँ, मशीन पर नजर है। हाँ बिल्कुल।
आप सिर्फ मैसेज कीजिए, आपके मैसेज का जवाब हम निश्चित रूप से दे देंगे।
हाँ। बिल्कुल। तो हमेशा बिजी पर्सन है और समझ ही रहे हैं कि जो इंसान शेयर मार्केट में पैसा इन्वेस्ट करता है या crypto currency के नया चीज़ जो आया है, तो हम हमेशा उस पर नगरा निगरानी रखना पड़ता है, हमेशा चौकन रहना पड़ता है, कब क्या कैसे हो रहा है, क्या नया रूल आ रहा है, क्या सरकार के गाइडलाइंस है, आगे क्या होगा, कैसे किया जाएगा, हर चीज़ को जानकारी रखना पड़ता है। तो सर बिजी भी रहते हैं। तो मैं आप लोग से यही चाहूँगा कि आप लोग जो हैं, अगर आपकी कोई और सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं फिर से सर से पूछूंगा और उस वक्त में इंटरव्यू लूँगा। और, और विशेष जानकारी चाहते हैं तो सर के जो पता है, टेलीग्राम जो सर बताएं, इनका जो ऑफिस है बिहार में, बिहार की राजधानी पटना में, आप वहां पर भी आकर के संपर्क कर सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं। मैं बता दूं कि हमारा बिहार जो है सर, हमारा बिहार ज़्यादातर जो है ना, यहाँ पर लोग मेहनत मेहनत मजदूरी अपने जो है ना ये, हाँ, मांसपेशियों से ज़्यादा काम लेते हैं।
जी जी। पिछड़ेपन, हाँ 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 देखिए वो देखिए दो समस्या है, एक तो एक, एक हाँ हाँ एक तो वो प्रैक्टिकल चीज़ पर ज़्यादा भरोसा करते हैं, इन चीज़ों पर भरोसा नहीं करते हैं।
हाँ। बिल्कुल।
और दूसरा सबसे बड़ा डर जो है ना, उनके मन में डर लगता है कि भाई जोखिम हम उठाएं कैसे।
हम्म। बिल्कुल।
तो इस पर हम एक इम्पॉर्टेंट बात बताएं आपको, वारेन बफेट का नाम आपने सुना होगा, ये जो आपके शेयर बाज़ार से वो आदमी पैसा कमा के दुनिया का तीसरा सबसे रिचेस्ट पर्सन है।
हम्म हम्म। हाँ सुना हूँ। शेयर बाजार हाँ। डिजिटल।
तो वो ये कहते हैं, बताए कि भाई पैसे को अगर आप दबा के रखिएगा, सुरक्षित रखिएगा, तो काम आपको करना पड़ेगा।
हम्म।
आपको पैसा तो डेली चाहिए, खर्च डेली हो रहा है तो पैसा डेली चाहिए, लेकिन पैसा को दबा के रखिएगा तो काम आपको मेहनत तो करना ही पड़ेगा।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
लेकिन अगर पैसे को इन्वेस्ट कीजिएगा तो आपके बदले में काम पैसे ही करते रहेंगे और आपका पैसा बढ़ते रहेगा, फिर आप उसे ऐस कीजिए अपना।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। और मैं तो और गौर से देखा हूँ कि जब मैं गुजरात दौरा पर था तो एक गुजरात में गया हुआ था, तो वहाँ के वहाँ के जो लोग थे मराठी, हाँ मुंबई के जो लोग हैं वो लोग अगर छः हज़ार रुपया भी कमाते हैं सर महीने के, छः हज़ार दस हज़ार रुपया कमाते हैं, तो वो लोग जो है ना समझिए तो एक हज़ार बारह सौ रुपये जो है इन्वेस्ट करते हैं या उसको ट्रेडिंग करते हैं, ट्रेडिंग भी कर सकते हैं वो ऑटो चालक तक ट्रेडिंग करता है वहाँ पर, और सब्जी बेचने वाला भी ट्रेडिंग करते हैं वहाँ पर।
ये हम्म, हम्म, हम्म। देखिए गुजराती या फिर मराठी लोगों में देखिए वो लोग इन्वेस्टर हैं पूरा का पूरा। हाँ। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म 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 हम्म। बिल्कुल। जी देखिए जिसको जितना ज्ञान रहेगा क्या करना है कैसे करना है उस फील्ड में वो ज़रूर दिमाग अपना लगाएगा, भाग्य आजमाएगा, ये स्वाभाविक है।
हाँ। हम्म। धीरे धीरे अपना अगर ट्रेडिंग के माध्यम से अगर महीने में छोटा सा ट्रेडिंग हो, छोटा सा बता रहे हैं, महीने में अगर हज़ार रुपया भी वो एक एक्स्ट्रा अपना कर लेते हैं तो सब्जी का सब्जी का खर्च निकल जाएगा।
हम्म हम्म। बहुत है, बहुत अच्छा है, समझ बिल्कुल सब्जी है या फिर मान लेते हैं जो सामान्य आदमी जो इसे देखिए मैं बाई प्रोफेशन हम पहले टीचिंग ही करते थे।
ये सब है। हाँ। जी।
अब समझ सकते हैं कि आदमी टीचिंग करके प्राइवेट ट्यूशन वगैरह लेता है तो दो तीन हज़ार रुपया मंथली जो मिलता है, अगर वो पार्ट टाइम ये ट्रेडिंग करे तो समझिए उसके लिए एक ट्यूशन के बराबर है, कोचिंग पार्ट टाइम काम करने के बराबर है।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तब है कि उसके पास स्किल होना चाहिए और मेरा जज्बा है कि लोगों में स्किल हम पैदा करें, ठीक है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं, स्वागत है एकदम, कभी भी कोई डाउट हो।
हम्म। हम्म। तो सर का जो नंबर है सर आपका, उस पर कॉल छोड़ा करके व्हाट्सएप कर सकते हैं।
हाँ हाँ नहीं कॉल करने में थोड़ा सा दिक्कत है ना।
सर दिक्कत है।
हाँ हाँ टेलीग्राम पर मैसेज कीजिए या फिर व्हाट्सएप आपका फेसबुक है या फिर इंस्टाग्राम है या फिर यूट्यूब चैनल है, उस पर आप कमेंट कीजिए, सारा डिटेल आपको दे दिया जाएगा।
टेलीग्राम पर भी मिल सकते और कहाँ सर, और वेबसाइट से? हाँ। हाँ। बिल्कुल।
जहां आपको लगता है कि हमको रिस्क लग रहा है या कि एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं तो थोड़े सा से शुरुआत कीजिए।
हम्म। हम्म। हाँ।
लर्नर के लिए तो थोड़ा थोड़ा ही जोखिम उठाना पड़ेगा। जब पूरी बात समझ में आए तो फिर आपके कैपेसिटी पर है आप क्या कितना रिस्क ले सकते हैं।
हाँ।
चीज़ों को पहले समझिए, जानिए।
हम्म। और हमारे बिहार में जो हैं गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं या जो भी स्टूडेंट हैं, वो लोग तो ऐसे भी बैठे रहते हैं तैयारी करने, तैयारी तो करते हैं लेकिन अब समय तो आधा घंटा एक घंटा बच ही जाता है, तो वो लोग भी इन्वेस्ट करते हैं।
हाँ हाँ देखिए हमारे यहाँ आधा एक घंटा को छोड़िए, हमारे यहाँ जॉब का कहें रोज़गार का कहें तो बहुत गंभीर समस्या है, लेकिन जानकारी के अभाव में लोग बस बैठे हुए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
नहीं तो अगर आपको चीज़ समझ में आने लगे, चीज़ पता रहेगा तो फिर आपके पास समय ही नहीं रहेगा, बात करने के लिए भी नहीं रहेगा।
हम्म। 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 सही बात मैं बताऊं तो मुझे भी ट्रेडिंग के बारे में मालूम नहीं था, लेकिन जब मैं तैयारी कर रहा था तो हमारे टीचर जो थे उन्होंने बताए थे कि एक महिला है जो पटना के रहने वाली महिला है, और वो वो सर ऐसे थी कि अपने हस्बैंड को लंच पैक कर देती थी, वो चले जाते थे, बच्चे को स्कूल छोड़ देती थी, और फिर उसके बाद घर पर आई और वो लोग का स्कूल छोड़कर घर पर आई, नौ बज गया।
हम्म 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 हम्म।
अब उसके बाद वो क्या की अपना लैपटॉप निकाली और उसके बाद अपना चालू हो गई। और वो क्या करती थी कि हर चीज़ को ट्रेड करती थी, उसमें दस पैसा ही प्रॉफिट मिला तो उसको मैं पैसा इन्वेस्ट बेच बाच के उसका हाँ इस चीज़ और वो ख़त्म कर लेती थी।
नहीं तो देखिए हम्म जानना चाहिए, चीज़ों को जानना चाहिए।
उसके बाद क्या हुआ कि वो उस पैसे से
आप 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 जो ये ये मिसाल के तौर पर बोले, हम आपको एक बात बता दें, एक
हाँ। एक चीज़ ख़त्म नहीं हुआ था वो बिहार के बता रहा हूँ कि वो बिहार के पहली महिला थी जो उनका नाम मुझे नहीं याद है।
हम्म हम्म।
हाँ ट्रेडिंग इस तरह अच्छा अच्छा नाम उनका आया था एक्सपर्ट में।
ट्रेडिंग हाँ ट्रेडिंग में इतना एक्सपर्टीज था। हाँ हम्म हम्म। अब एक बात हम इसी तरह का वाक़या बताएं, एक हम मिले उनसे खास करके, कोई बुजुर्ग आदमी है, I think he is approx eighty six year old.
हम्म। हम्म हम्म। ओ।
वो छियासी साल का आदमी इतना एक्टिव है वो, लेकिन देखिए पुराने आदमी हैं तो सिर्फ शेयर बाज़ार को जानते हैं और इतना अच्छा काम करते हैं, रिटायर्ड इंजीनियर हैं।
हाँ। हम्म हम्म। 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 हम्म हम्म।
समझ सकते हैं कि आ बीस रुपए का कोई शेयर को जब आठ सौ रुपये पर हो जाता है, जो कि एक एक हज़ार शेयर लिया हुआ है, तब वो सेल करते हैं, तो समझ सकते हैं कितना वो अर्न करते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
और वो छियासी साल की उम्र में उस उन वैसे लोगों के पास जो ट्रेडिंग करते हैं उनके पास भी टाइम नहीं रहता है।
हम्म। हम्म।
तो अब रिटायर करने के बाद वो समझिए कि अर्न करके अपने परिवार को दे रहे हैं।
क्या बात है।
तो वो जब नॉलेज है तो फिर आदमी के पास बहुत काम है।
हम्म। हम्म।
और हाँ ज़रूर बोलिए।
सर एक सवाल है, अब चलिए क्रिप्टो से एक, एक और सवाल कर लेते हैं सर। तो ये आम, बहुत सारे लोगों को जो देख रहे हैं उनको एक मन में भी सवाल चल रहा होगा जो मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि ये जो crypto currency है, क्रिप्टो जो है कितना सिक्योर है सर, ये ये सवाल बताइए।
हम्म। हाँ हाँ। हम्म हम्म। देखिए, ये बहुत इंटरेस्टिंग सवाल आपकी है।
हाँ।
देखिए, क्रिप्टो में जो है ना, बहुत सा घोटालेबाजी इसमें भी हुआ है।
हम्म।
तो एक चीज़ गौर कीजिएगा कि घोटालेबाजी वहीं होता है जहाँ की आपका पैसा थर्ड पर्सन ने लेके रखा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
स्टैकिंग के लिए, जैसे क्रिप्टो में होता क्या है कि स्टैकिंग का मतलब हुआ कि आप फिक्स डिपॉजिट जैसे जनरल केस में करते हैं, वहाँ पर स्टैकिंग होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो स्टैकिंग थर्ड पर्सन लेके करता है, वो कहता है कि भाई आप अपने इतने करेंसी को लेके आप छोड़ दीजिए एक साल के लिए, छः महीने के लिए, तो रिटर्निंग हम इतना देंगे।
हम्म। हम्म।
अब ये थर्ड पर्सन आपके पहुंच और पकड़ में अगर है तब तो आपका पैसा सिक्योर्ड है, नहीं है तो फिर कुछ भी हो सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ज़्यादातर केस में रिटर्निंग मिल भी जाता है, लेकिन बहुत से केस में ऐसे होता है वो कब शटर गिर गया कब गया वो कोई नहीं जानता है।
हम्म।
तो हम इसमें सलाह यही देंगे कि आप जो है कभी भी पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो अपने निगरानी में अपने अकाउंट में कीजिए, थर्ड पर्सन के हैंड ओवर कभी मत कीजिए।
हम्म। हम्म।
या फिर आपको लगता है कि जोखिम में तो थोड़ा सा से रिस्क ले सकते हैं, हम शुरू से ये कहते हैं।
जी जी। हम्म।
एक ही बार में आठ दस लाख लगा दिए और पता चला कि अब तो वो मेरे पहुंच पकड़ में है ही नहीं, तो समझ सकते हैं आदमी का क्या हाल होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक तो कहने का मतलब कि आपका जो भी एक्सचेंज है आप वहाँ पर अपना अकाउंट खोलिए, वहाँ पर आप पैसा इन्वेस्ट कीजिए जहाँ की आपका ये करेंसी जो है नज़र आता रहे, चौबीस घंटे आप देख सकते हैं, लॉगिन होने में कोई दिक्कत नहीं हो और वो एक्सचेंज आपके टच में रहे।
हम्म। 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 हम्म।
तो जो रेपुटेड एक्सचेंज है, वैसे एक्सचेंज में कहीं कोई गड़बड़ी नहीं होता है। आपका थर्ड पार्टी हम जो बोले ना गड़बड़ी, जैसे कि आ, आज के दौर में चला हुआ है नेट एजेंट नहीं, एम एल एम या कि नेटवर्क मार्केटिंग के थ्रू भी लोग इसको प्रमोट करते हैं।
हम्म। हम्म। एजेंट। अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ, तो वहाँ भी ये इस तरह का डर रहता है और गड़बड़ी होने का संभावना रहता है।
हाँ।
कहीं कहीं लोग सक्सेस होते हैं, कहीं कहीं गड़बड़ भी हो जाता है, शटर गिर गया, पैसा लेके चला गया, भाग गया।
अच्छा। हम्म।
तो वहाँ पर तो हम ये यही सलाह देंगे कि भाई आप इन्वेस्ट करते हैं एक्सचेंज के थ्रू डायरेक्ट कीजिए।
हम्म। हम्म।
आप डिपॉजिट किए तो अगर रेट कितनों गिर जाए तो कम से कम आपके नज़र में तो है कि कितना कॉइन है आपका।
हम्म। हम्म। कितना कॉइन है, बिल्कुल हाँ।
रेट बढ़ा तो आपका प्रॉफिट है, जब मन होता है आप विड्रॉ कर लीजिए।
हम्म। हम्म।
लेकिन थर्ड परसेंट के हैं, थर्ड पर्सन के हैंड ओवर जब आप कर देते हैं तो आपके कंट्रोल में नहीं रह जाता है।
बिल्कुल।
हाँ, तो वैसे स्थिति में आपका crypto currency का भी बदनामी हो जाता है। लोग सीधे ये समझ बैठते हैं कि नहीं उसमें पैसा लगाना मतलब पैसा डूब जाएगा।
हम्म। अच्छा।
तो ये ये चीज़ है।
तो चलिए, उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोग को बहुत ही पसंद आया होगा और कुछ नया चीज़ सीखने को मिला होगा, नया चीज़ जानकारी मिला मिला होगा। अगर आप लोग भी crypto currency में अपना इन्वेस्ट करना चाहते हैं, कुछ अच्छा करना चाहते हैं, crypto currency के माध्यम से पैसे अर्न करना चाहते हैं, तो एक बार सर से मिलिए। इनका नाम है अमरेंद्र कुमार, अमरेंद्र कुमार नाम है और सर का पटना में ऑफिस भी है।
अमरेंद्र कुमार।
और ये सलाह देते हैं crypto currency के ऊपर कि crypto currency में कैसे इन्वेस्ट किया जाए। और crypto currency अभी तो नया आ रहा है सर, तो अब
नहीं, नया नया हम लोगों के लिए हो सकता है, लेकिन दूसरे देशों में आपका दो हज़ार ग्यारह से ही चल रहा है।
नया दूसरे देशों के। अच्छा अच्छा।
हाँ, लेकिन आपका बिटकॉइन का नाम सुने होंगे तो जब हाँ हाँ दो हज़ार ये सोलह सत्रह से धीरे धीरे कॉमन होना शुरू हुआ।
बिटकॉइन, डॉगिन, ये सब कॉमन हो गया।
बाकी अब आज के समय में तो हमको लगता है कि बहुत ज़्यादा अछूता नहीं रह गया है।
हाँ। बिल्कुल।
हाँ, लोग खरीदना नहीं जानते हैं, ट्रेडिंग करना नहीं जानते हैं, तो ये एक अलग बात है।
हाँ। बिल्कुल।
लेकिन crypto currency के बारे में नाम सब लोग जान रहे हैं, अब वो नया नहीं रह गया।
बिल्कुल। तो चलिए, आप लोग भी अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो एक बार ज़रूर संपर्क कीजिए, मैं बार बार बोल रहा हूँ। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप लोग को कैसा लगा अपना प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिएगा। कुछ अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को आगे भी शेयर कर सकते हैं। आप देख रहे थे CKTV India news. नमस्कार, जय हिंद।